हेलो फ्रेंड, rudrashaktikitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि उंगली या नाखून के जो साइड में ये पक जाते हैं, सूजन आ जाती है या इनमें काफ़ी दर्द होने लगता है, लालिमा आ जाती है, तो इसके घरेलू क्या उपचार होते हैं जिससे कि ये पूरी तरीके से सही हो जाए और इसका कोई भी सर्जरी वगैरह आपको ना करानी पड़े। ये जो मैं आज आपके साथ रेमेडी शेयर कर रही हूँ, इसको आप तीन से चार दिन लगाएँगे और आपकी उंगली पूर्ण रूप से बिल्कुल सही हो जाएगी। बरसात के मौसम में ये दिक्कत ज़्यादातर सभी लोगों के हो जाती है, वैसे ये किसी भी सीजन में हो सकती है। इसको नौघेरा भी कहा जाता है। नौघेरे के समय उंगली को छूना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, इसे कुछ भी काम नहीं होता है। ये हाथ और पैर दोनों की और किसी भी उंगली में हो सकती है। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। बगल में जो घंटी का बटन आ रहा है उसको जरूर दबा दीजिए, जिससे कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूंगी उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी। इसके लिए सबसे पहले आपको लेनी है हल्दी। ये मैंने हल्दी पाउडर लिया है। दूसरी चीज आपको यहाँ पे लेनी है फिटकरी। ये मैंने फिटकरी के कुछ टुकड़े ले लिए हैं। ये वैसे काफी बड़े फॉर्म में आती है, डेले के रूप में आती है, लेकिन मेरे पास थोड़ी कुटी हुई रखी थी तो मैंने वही ले ली है। अब आपको क्या करना है, अब इसको और ज्यादा बारीक कर लेंगे। अब मैंने बिल्कुल फिटकरी का पाउडर बना लिया है, तो इसी तरीके से आपको बारीक कर लेना है। अब इसको कैसे यूज करना है, सबसे पहले आप थोड़ा सा फिटकरी का पाउडर लें और जिस जगह आपको उंगली में सूजन है या आपके नौघेरा निकला है, इस तरीके से इसको फैला लें और थोड़ा सा इसमें हल्दी का पाउडर इस तरीके से इसमें इसके ऊपर डाल दें। इस तरीके से आपको रख लेना है। अब आपको इस तरीके से कॉटन ले लेनी है और कॉटन को इस तरीके से रख लेना है और इसके ऊपर आप पट्टी बांध लीजिए। तो आप देखेंगे, और फिर इसको आप बंधा रहने दीजिए जब तक कि आपकी पट्टी वगैरह गीली गीली ना हो या आपकी गंदी ना हुई हो, तब तक आप इसको बंधा रहने दें, क्योंकि इसमें लीक होने की कोई बात नहीं है, दोनों चीजें सूखी हैं। इससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तीन से चार दिन आप लगाएंगे, रिजल्ट आपको दिखने लगेगा।
मैंने उंगली में पस पड़ने का एक और वीडियो आपके साथ शेयर किया है, उसे भी लोगों ने बहुत पसंद किया है। आप भी चैनल पर जाकर के उसको देख सकते हैं और इस वीडियो के लास्ट में उसका भी आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। तो मिलेंगे नई जानकारी में नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।